हेलो दोस्तों, स्वागत है Polytechnic Studies पे। मैं हूं RK Singh और हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे fundamental of electrical and electronics engineering बोले तो FEEE। तो दोस्तों हम लोग बात कर रहे थे इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक सर्किट पे एंड हम लोगों ने इलेक्ट्रिक सर्किट को ऑलरेडी कंप्लीट कर लिए हैं, मैग्नेटिक सर्किट को भी स्टार्ट कर दिए थे। तो प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कस किए हैं मैग्नेट के बारे में, मैग्नेट क्या है, मैग्नेट के प्रॉपर्टीज, then पोल क्या होता है, मैग्नेट के कितने पोल होते हैं, दो पोल होते हैं, नॉर्थ पोल साउथ पोल। तो उसके बाद हम लोगों ने बात किए थे टाइप्स ऑफ मैग्नेट में। टाइप्स ऑफ मैग्नेट दो टाइप है, natural and artificial. And artificial में भी दो टाइप है, एक तो आपका इलेक्ट्रोमैग्नेट जो कि टेम्पोररी नेचर का होता है एंड दूसरा था परमानेंट मैग्नेट। कौन सा मैग्नेट कहाँ पे यूज़ होता है वो हम लोगों ने डिस्कस कर लिए हैं। तो अगर आप लोगों ने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे हैं बिल्कुल देख लीजिएगा, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा FEEE playlist का लिंक। उस लिंक पे क्लिक करते ही डायरेक्ट चले जाएंगे आप लोग प्लेलिस्ट में। प्लेलिस्ट में आपको सारे लेक्चर्स मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों कंटिन्यू करते हैं क्लास को। आज हम लोग सबसे पहले तो बात करेंगे लॉ ऑफ मैग्नेटिक फोर्स। ये जो मैग्नेटिक फोर्स है इसके क्या लॉ है जो कि कूलम्ब जी ने दिया है एंड इसको हम लोग Coulomb's law of magnetic force के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो चलो सबसे पहले हम लोग कूलम्ब्स लॉ को ही समझ लेते हैं। Coulomb's law of magnetic force, Coulomb's law of magnetic force. तो दोस्तों हम लोगों ने इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के लिए भी कूलम्ब्स लॉ देखा था, Coulomb's law of electrostatic force. बिल्कुल इसी तरह से हम लोग मैग्नेटिक फोर्स में भी देखेंगे। तो पहला लॉ ये कहता है like poles repel each other and unlike pole attract each other. Okay, तो इसका मतलब क्या है बोलो? बहुत ही सिंपल सा मतलब है, जो लाइक पोल होंगे मतलब जो सिमिलर पोल होंगे, जैसे कि नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल, ये दोनों क्या हो गया, सिमिलर पोल हो गया, मतलब लाइक पोल। तो ये दोनों एक दूसरे को क्या करेगा, रिपेल करेगा, बाहर की तरफ धक्का देगा। ठीक है, जैसे कि चुंबक में होता है, आप लोगों ने देखा है। नॉर्थ पोल, अगर यहाँ पे मैं बार मैग्नेट लेता हूँ, this is the north pole, and दूसरा बार मैग्नेट लेता हूँ, इसका भी नॉर्थ पोल, इधर साउथ पोल, इधर साउथ पोल। तो इस तरह से अगर हम लोग दो चुंबक को आसपास ले जाएंगे तो क्या करेगा, एक चुंबक दूसरे चुंबक को बाहर की तरफ धकेल देगा। ठीक है, यही बात बताया गया है। अगर हम लोग उल्टा केस लेते हैं, मतलब यहाँ पे नॉर्थ के जगह पे हम लोग साउथ रखते हैं एंड इस साउथ की जगह पे नॉर्थ पे रखते हैं। ठीक है, तो नॉर्थ साउथ ये दोनों क्या हो गया, अलग अलग पोल हो गया, तो एक दूसरे को ये अपनी तरफ खींच लेता है। तो यही वाला है पहला लॉ। ठीक है, तो पहला लॉ समझने में दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बहुत ही सिंपल बात है। अगर आप लोग इतने से सिंपल बात को नहीं समझ पाएंगे तो फिर थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है आपके साथ, ठीक है। चलो, तो I think आप लोग समझ गए होंगे। दूसरा बात, हम लोग दूसरा लॉ देखते हैं। दूसरा लॉ ये कहता है the force between the two poles, the force between the two poles is directly proportional to each other, oh sorry, proportional to the ये नहीं, each other नहीं होगा यहाँ पे, each other मैंने इस वाले को लिख दिया है, ठीक है। Directly proportional to the product of their pole strength, ठीक है, pole strength, and inversely proportional to the square of distance between the center, between their center, ठीक है, ऐसे लिखेंगे तो अच्छा रहेगा, their centers, अरे यार क्या लिख रहा हूँ, their centers, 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 ठीक है। तो ये है दूसरा लॉ। क्या कहता है दूसरा लॉ? देखो, ये हम लोगों ने एक बार मैग्नेट लिए हैं north pole south pole, and यहाँ पे दूसरा बार मैग्नेट लिए हैं नॉर्थ पोल साउथ पोल। तो नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल हम लोगों ने आसपास रखा है, तो क्या होगा यहाँ पे रिपल्सन होगा, एक दूसरे को वो धक्का देगा, एंड जिस फोर्स के साथ धक्का देगा वो फोर्स कौन से कौन से चीज़ों पे डिपेंड करता है बोलो। सबसे पहला the product of their pole strength. Pole strength मतलब इस पोल का क्या स्ट्रेंथ है, ये कितनी शक्तिशाली है, ठीक है, ये कितने शक्तिशाली है, तो उसको हम लोग पोल स्ट्रेंथ से लिखते हैं। पोल स्ट्रेंथ मतलब ये इतना शक्तिशाली है एंड ये इतना शक्तिशाली है, तो जो फोर्स होगा, force is directly proportional to the product of their pole strength. तो इसका शक्ति कितना है इतना, इसका स्ट्रेंथ कितना है इतना, तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा उसके साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा क्या, फोर्स। इन दोनों का ये जो प्रोडक्ट है, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन, ये अगर बहुत ज़्यादा होगा मतलब फोर्स भी बहुत ज़्यादा होगा, इसका ताकत बहुत ज़्यादा है, इसका भी ताकत बहुत ज़्यादा है, तो इन दोनों के बीच में जो फोर्स लगेगा वो ऑब्वियसली ज़्यादा होगा। बहुत ही सिंपल सी बात है ना। देखो, एक दुबले पतले इंसान के साथ दूसरा दुबले पतले इंसान को अगर आप लोग यहाँ पे कहेंगे कि दोनों लोग मिलके एक रस्सी को खींचो, तो इस रस्सी में कितना फोर्स आएगा, ठीक है, इस रस्सी में कितना फोर्स आएगा, जितना इसका ताकत है, जितना इसका ताकत है, इन दोनों के ताकत के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर वहीं पे मैंने क्या किया, एक बहुत ही बॉडी बिल्डिंग टाइप, बहुत ही ताकतवर इंसान मैंने यहाँ पे दो इंसान को बुलाए हैं एंड दो इंसान को मैंने कहा कि एक रस्सी को खींचो, ठीक है, इसी सेम रस्सी को खींचो, तो यहाँ पे इस रस्सी पे कितना ताकत लगेगा बोलो, ठीक है, कितना स्ट्रेंथ अप्लाई होगा, डेफिनेटली बहुत ज़्यादा होगा। इसके पास भी बहुत ज़्यादा शक्ति है, इसके पास भी बहुत ज़्यादा, ये भी बलवान है बहुत, तो दोनों मिलकर अगर खींचेगा तो डेफिनेटली इन दोनों के बीच में इस रस्सी में बहुत ज़्यादा फोर्स लगेगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा फोर्स लगेगा। बिल्कुल सेम कंसेप्ट यहाँ पे भी लागू होता है। ये नॉर्थ पोल, ये नॉर्थ पोल, इसके पास इतना ताकत है, इसके पास इतना ताकत है, ठीक है, तो दोनों मिलके अगर एक दूसरे को धक्का देगा तो फिर डेफिनेटली उसके ताकत के प्रोडक्ट के साथ फोर्स क्या होगा, ज़्यादा होगा। जितना ज़्यादा ताकत होगा फोर्स भी उतना लगेगा। ओके, और क्या बात कहा गया है, जो इन दोनों के सेंटर के बीच में जो डिस्टेंस है, ठीक है, इन दोनों के सेंटर में वो डिस्टेंस है उसके साथ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा, मतलब डी स्क्वायर के साथ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा क्या, फोर्स, ठीक है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा फोर्स। क्योंकि देखो इन दोनों के बीच में अगर डिस्टेंस बढ़ जाएगा, मतलब ये थोड़ा सा दूर दूर रखा है तो धक्का भी कम देगा, एक चुंबक दूसरे को कम धक्का देगा, जितना पास पास लाएंगे उतना ही ज़्यादा फोर्स लगेगा। तो ये दोनों हमें बताया गया है इस फोर्स में। तो जो मैग्नेटिक फोर्स का जो नेचर है कि मैग्नेटिक फोर्स कैसा होगा, खिंचाव वाला या फिर धक्का देने वाला, तो वो हमें पता चलेगा पहले ही लॉ में। फर्स्ट लॉ वो कहता है कि अगर दो लाइक पोल को हम लोग पास पास रखेंगे तो वहाँ पे एक पोल दूसरे पोल को धक्का देगा, अगर अनलाइक पोल को रखेंगे, अलग अलग पोल को पास पास रखेंगे तो एक दूसरे को वो खींचेगा। एंड दूसरा लॉ से हमें पता चलता है कितने अमाउंट पे खींचेगा, कितना फोर्स लगेगा, एंड ये फोर्स किसके किसके कौन से कौन से फैक्टर के ऊपर डिपेंड करेगा, ये हमें पता चल गया है सेकंड लॉ से, ठीक है। तो this law are very important for you, exam में पूछ लिया जाता है, ठीक है, तो आप लोगों को याद होना चाहिए। देखो ये जो लॉ है, ये लॉ आपका बिल्कुल सिमिलर टाइप है इलेक्ट्रोस्टैटिक जैसा। इलेक्ट्रोस्टैटिक में भी हम लोगों ने कूलम्ब्स लॉ पढ़ा था, ठीक है, अप्लाइड फिजिक्स 2 में इलेक्ट्रोस्टैटिक चैप्टर में हम लोगों ने इसको पढ़ा है ऑलरेडी। ओके, बिल्कुल उसी के साथ थोड़ा सा कंपेयर करते हुए चलेंगे तो फिर बेहतर रहेगा। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो फिर तो नया ही लगेगा सारी चीज़ें, अगर पढ़ा है तो फिर कंपेयर कर सकते हैं हम लोग। देखो हम लोगों ने अभी क्या देखा कि जो फोर्स होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है दोनों पोल के जो पोल स्ट्रेंथ है उसके प्रोडक्ट के साथ, ठीक है। And also inversely proportional to the square of the distance between them. And इसको अगर मार्ज करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, मतलब इन दोनों को अगर मिला देंगे तो हमें क्या मिलेगा, कुछ ऐसा मिलेगा m1 m2 by d square, okay, ऐसा मिलेगा, ठीक है। तो अब देखो ये है प्रोपोर्शनल साइन, मतलब प्रोपोर्शनल, तो इसको हटाने के लिए हमें क्या लाना होता है, इसको हटाने के लिए हमें लाना तो होता है कंस्टेंट, और we can say F is equal to constant K, then m1 m2 and d square. ये जो कंस्टेंट है, अब अगर हमें इसका वैल्यू पता चल गया तो फिर हम लोग F का भी वैल्यू निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें ये तीनों चीज़ें पता होगा, ठीक है। मैग्नेट, कौन सा मैग्नेट लिए हैं, उसका पोल स्ट्रेंथ क्या है, इसका पोल स्ट्रेंथ क्या है, then उन दोनों के बीच में डिस्टेंस क्या है, ये हमें पता होगा। सिर्फ हमें K का वैल्यू चाहिए। एंड ये K जो है इसका वैल्यू क्या होता है दोस्तों, ये एक कंस्टेंट है, इसका वैल्यू होता है mu naught mu R by 4 pi, ठीक है। ये जो कंस्टेंट होता है इसका वैल्यू होता है mu naught mu R by 4 pi, mu naught mu R by 4 pi, ठीक है। अब ये म्यू नॉट क्या है, म्यू आर क्या है, ये मैं आप लोगों को बताता हूँ, ठीक है। Where mu naught is equal to absolute permeability, absolute permeability, permeability of vacuum, ठीक है, खाली स्थान या फिर स्पेस, वैक्यूम का जो एब्सोल्यूट परमिएबिलिटी होता है उसको हम लोग कहते हैं mu naught, okay. Absolute vacuum का जो परमिएबिलिटी होता है उसको हम लोग कहते हैं म्यू नॉट। अब ये परमिएबिलिटी होता क्या है इसको हम लोग नेक्स्ट में समझने वाले हैं, ठीक है, आगे जाके हम लोग समझने वाले हैं, इसी चैप्टर में समझेंगे क्योंकि इसी चैप्टर का ये पार्ट है परमिएबिलिटी, परमिएबिलिटी, ठीक है। तो इसको हम लोग फिलहाल अभी ये मान के चलते हैं म्यू नॉट होता है आपका एब्सोल्यूट परमिएबिलिटी ऑफ वैक्यूम, ठीक है। एंड म्यू आर क्या होता है, relative permeability, relative permeability of any medium, किसी भी मीडियम का ये रिलेटिव परमिएबिलिटी होता है, ठीक है। एंड पाई ये तो कांस्टेंट होता है, ये तो आप लोग जानते हैं। पाई का वैल्यू क्या होता है, पाई का वैल्यू कैलकुलेटर में आप लोग प्रेस कर देंगे तो आपको पाई का वैल्यू मिल जाएगा, या फिर आप लोग पहले से भी जानते हैं पाई का वैल्यू क्या होता है, ठीक है। 22/7 ये तो फ्रैक्शनल वैल्यू होता है, लेकिन हम लोग इंजीनियर्स है तो हम लोग डेसिमल वैल्यू को लिखेंगे 3 पॉइंट समथिंग ऐसा होता है, ठीक है। तो ये आप सभी को पता होगा, मैं पूरा खोल के नहीं बता रहा हूँ। तो पाई का वैल्यू हमें पता है, म्यू नॉट क्या है, म्यू आर क्या है, ये हम लोगों ने जान लिए हैं, ठीक है। चलो तो इतना आप लोगों ने लिख लिए हैं, आगे बढ़ते हैं। आगे इसको मैं इरेज कर देता हूँ। अभी म्यू नॉट का, म्यू आर का मैं वैल्यू बताने वाला हूँ आप लोगों को, ठीक है। एंड ये जो के है, के का भी वैल्यू बताने वाला हूँ, के का यूनिट बताने वाला हूँ, what is the unit of K, ठीक है। एक एक करके मैं आगे और भी चीज़ें बताने वाला हूँ। फिलहाल आप लोग क्लास को बिल्कुल फोकस के साथ देखते रहिए। आप लोगों का एक आदत है दोस्तों, बहुत ही ख़राब आदत है, आप लोग शुरू तो करते हैं क्लास को, लेकिन 1-2 मिनट 3-4 मिनट देखने के बाद क्लास से एग्जिट हो जाते हैं। तो ऐसा नहीं करने का, अगर सीखने का है तो फिर क्लास को पूरी तरह से देखने का, क्लास को पूरी तरह से देखना होगा, ठीक है। देखो आप किसी भी टीचर के पास पढ़ रहे हो, कोई बात नहीं, कितना समझा रहा है टीचर वो भी फैक्टर नहीं करता है, वो भी फैक्टर नहीं करता है, ठीक है। कौन टीचर कितना जानता है, सभी टीचर परफेक्ट नहीं होते हैं, कुछ ना कुछ खामियां तो हर किसी के पास रह जाता है, कोई भी इंसान बिल्कुल परफेक्ट नहीं होता है, ठीक है। तो देखो आप लोग जिस भी टीचर के पास पढ़ रहे हैं ना, जिस भी टीचर का वीडियो देख रहे हैं या फिर ऑफलाइन ऑनलाइन किसी भी तरह से पढ़ रहे होंगे ना, तो आप लोगों को क्या करना है कि उस टीचर के क्लासेस को पूरी तरह से रेगुलरली देखना है, तो आप लोग बहुत कुछ सीख जाएंगे, ठीक है। हर एक टीचर का अपना अपना तरीका होता है, कोई टीचर पहले अच्छा पढ़ाता है, बाद में फिर ख़राब हो जाते हैं, मतलब ख़राब मतलब कम पढ़ाने लगते हैं, ठीक है। कोई टीचर पहले बोरिंग होता है लेकिन बाद में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन जाते हैं। तो ये तो डिपेंड करता है कि आप लोग किस तरह से देख रहे हैं क्लासेस को, रेगुलर देख रहे हैं, फोकस के साथ देख रहे हैं या फिर ऐसे ही। देखो टीचर बहुत अच्छा है, मान लेते हैं एक टीचर बहुत अच्छा है, लेकिन आप लोग फोकस के साथ नहीं देख रहे हैं, तो आप लोग घंटा सीखेंगे, मतलब जो सीखेंगे वो होगा घंटा, ठीक है, कुछ भी नहीं सीखेंगे। लेकिन एक टीचर नॉर्मल है, मतलब एवरेज टीचर है, ज़्यादा नहीं जानता है लेकिन एवरेज जानता है, ओके। लेकिन उस टीचर के क्लासेस को आप लोगों ने बिल्कुल फोकस के साथ पूरा क्लास देखा, सारे क्लासेस देखे, तो आप लोग फिर भी बहुत कुछ सीख जाएंगे, ठीक है, फिर भी बहुत कुछ सीख जाएंगे। तो आपका यहाँ पे जो काम करता है वो है रेगुलरिटी एंड फोकस। आप कितना रेगुलर है, कितने फोकस के साथ देख रहे हैं, उस पर डिपेंड करता है आप कितना सीखेंगे, ठीक है। टीचर को ब्लेम मत किया करो कि वो टीचर अच्छा नहीं है, वो टीचर अच्छा नहीं है। पहले खुद को ब्लेम करो कि क्या मैं पूरी फोकस के साथ देख रहा हूँ क्लासेस को, क्या मैं क्लासेस को रेगुलरली देख रहा हूँ। Then उसके बाद जज कीजिएगा टीचर को। टीचर को आप लोग फर्स्ट ऑप्शन में ही जज कर लेते हैं, टीचर अच्छा नहीं है, वैसा नहीं है, वैसा नहीं है, ऐसा नहीं करने का, ठीक है। टीचर तो टीचर है ना, टीचर के पास कुछ नॉलेज है जिसकी वजह से आप लोगों को वो लोग सिखा रहे हैं।
ओके, आप लोगों का ये बहुत ही बुरा आदत है, मैं नहीं कहता कि सबका आदत है, लेकिन आप लोगों में से कुछ ऐसे मिल जाते हैं जो कि डायरेक्टली टीचर को जांच कर देते हैं, सर आपको तो ये पता नहीं, वो पता नहीं, वो पता नहीं, ठीक है। तो ऐसा नहीं करने का। चलो, तो ये जो हम लोगों ने म्यू नॉट की बात की है, तो मैंने म्यू नॉट क्या बताई है, absolute permeability, absolute permeability of vacuum, ठीक है। तो ये जो म्यू का जो वैल्यू होता है, this is 4 pi into 10⁻⁷ Henry per metre, ठीक है। इसका वैल्यू होता है क्या वैक्यूम का, अगर मैं बताऊं वैक्यूम का जो एब्सोल्यूट परमिएबिलिटी का वैल्यू होता है वो है mu naught is equal to 4 pi into 10⁻⁷ 10⁻⁷ Henry per metre, ठीक है, हेनरी पर मीटर। एंड इसका एक और यूनिट है जिसको हम लोग कहते हैं टेस्ला, और सॉरी टेस्ला को टी से लिखते हैं, ठीक है, tesla metre ampere inverse, tesla metre per ampere. तो ये दोनों ही यूनिट है इसका। ओके, एंड अगर इसका आप एग्जैक्ट वैल्यू चाहेंगे तो ये कुछ होगा ऐसा 1.257 into 10⁻⁷, ठीक है। This is the value for mu naught henry per metre, ठीक है। एंड यहाँ से आप लोग के का वैल्यू निकालिए, के का वैल्यू क्या होगा बोलो, के का वैल्यू क्या होता है आपका mu naught mu R by 4 pi, ठीक है। तो म्यू नॉट का वैल्यू जानते हैं, म्यू आर क्या होता है, जो भी मीडियम हम लोग लेंगे उसका अलग अलग परमेबिलिटी होगा। अगर न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में आपको किसी एक ऐसा मीडियम का बारे में बात कर दिए हैं तो उसका म्यू आर आपको बताया जाएगा कि इस मीडियम का रिलेटिव परमेबिलिटी इतना है, या फिर आपको रिलेटिव परमेबिलिटी निकालना होगा, आपको उसका परमेबिलिटी दे देगा, आपको निकालना है, ठीक है। तो देखो अब म्यू आर को अगर मैं यहाँ पे क्या लेता हूँ, म्यू आर को अगर मैं यहाँ से हटा देता हूँ, चलो म्यू आर तो डिपेंड करता है अपने अपने, तो यहाँ से हमें मिलेगा 4 pi into 10⁻⁷ by 4 pi, तो ये होगा 10⁻⁷ हेनरी पर मीटर और टेस्ला मीटर एम्पियर इनवर्स, ठीक है। तो this is the value for K। तो आपको के का वैल्यू याद रखना है, what is the value for K, okay, ठीक है। एंड चलो अभी हम लोग म्यू आर के बारे में बात करते हैं। म्यू आर है relative permeability, relative परमिएबिलिटी। तो ये परमिएबिलिटी को मैं नेक्स्ट लेक्चर में कवर करूंगा, what is the permeability, या फिर नेक्स्ट के बाद जो लेक्चर आएगा उसको मैं डेफिनेटली इस टॉपिक को मैं कवर कराऊंगा, परमिएबिलिटी क्या होता है, क्योंकि इसी चैप्टर में ये टॉपिक भी है। ओके, तो म्यू आर है relative permeability of any medium, any medium, किसी भी मीडियम का ये होता है रिलेटिव परमिएबिलिटी। एंड बताइए अगर हम लोग फॉर एयर तो ये फॉर एयर क्या होगा, म्यू आर का वैल्यू होता है 1, फॉर एयर म्यू आर का वैल्यू होता है 1। तो हम लोग अगर बताएं, हम लोग अगर डायरेक्ट फॉर्मूला पे चले जाते हैं, मतलब यहाँ पे नहीं लिखूंगा, चलो उधर लिखता हूँ। और हम लोग अभी मैग्नेटिक फोर्स के फॉर्मूला पे चले जाते हैं जो अभी अभी हम लोगों ने देखा है कूलम्ब्स लॉ से, तो ये था आपका mu naught mu R by 4 pi into m1 m2 by d square, ठीक है। तो ये हमें मिला है अभी अभी। तो यहाँ से अगर हम लोग बात करें एयर के बारे में, फॉर एयर क्या होगा, F is equal to होगा mu naught by 4 pi into m1 m2 by d square. So this is the equation for magnetic force in air medium. अगर हम लोग किसी दूसरे मीडियम की बात कर रहे हैं तो डेफिनेटली वहाँ पे हम लोग ये वाला लगाएंगे फॉर एनी मीडियम, ठीक है। किसी भी मीडियम में अगर हमें मैग्नेटिक फोर्स निकालना है तो हम लोग डायरेक्ट वो वाला फॉर्मूला लगाएंगे, अदरवाइज अगर हमें एयर पे दिया गया है मीडियम तो फिर वो हम लोग यहाँ पे इस फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है। ओके, चलो तो अभी आप लोग चले जाते हैं यूनिट पोल स्ट्रेंथ पे। तो प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने पोल के बारे में बात की है, पोल क्या होता है। पोल एक मैग्नेट पे वो पॉइंट होता है जहाँ पे मैग्नेट का स्ट्रेंथ जो है वो बहुत ज़्यादा होता है। उस पॉइंट को, उस पर्टिकुलर सरफेस को, एरिया को हम लोग कहते हैं क्या, पोल। तो इस पोल के जो स्ट्रेंथ है उसको हम लोग कैसे एक्सप्रेस करते हैं, मतलब कैसे लिखते हैं उसको, कौन से यूनिट पे लिखते हैं, किस तरह से लिखते हैं, वो हम लोग अभी देख लेंगे, ठीक है। वो भी इम्पोर्टेंट है। ये छोटी छोटी बेसिक सी बातें हैं दोस्तों जो कि आप लोगों को सीखते रहना है अभी, तभी जाके आप लोग न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व कर पाएंगे। अदरवाइज ये छोटी छोटी टर्म्स अगर आप लोगों को पता नहीं होगा फिर आप लोगों को दिक्कत हो जाएगा, आप लोग न्यूमेरिकल प्रॉब्लम तो छोड़ो, क्वेश्चन भी सॉल्व नहीं कर पाएंगे। एंड आप लोग तो बच गए हैं। ओके, क्यों बच गए हैं बोलो? क्योंकि हमारे सिलेबस में सिर्फ बेसिक कंसेप्ट ही है।
अगर इसी चैप्टर को आप लोग डीप में पढ़ेंगे ना तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप लोग जिसमें कि आप लोग कंफ्यूज हो सकते हैं। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं इस चैप्टर में, लेकिन खुशी की बात यह है कि हमारे सिलेबस में वो सारी चीज़ें नहीं है, सिर्फ बेसिक कंसेप्ट है। आपको इधर डेफिनेशन पूछा जाएगा, यूनिट पूछा जाएगा, रिलेशन पूछा जाएगा, कुछ फॉर्मूला होते हैं जो आपको डिराइव करने के लिए पूछा जाएगा, एंड जितने भी आप लोगों ने फॉर्मूला सीखेंगे, बेसिक फॉर्मूला सीखेंगे, उसमें न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पूछा जाएगा। तो इतना होता है आप लोगों का सिलेबस। सेकेंड सेमेस्टर में बस इतना सा सिलेबस है। अगर ये चैप्टर इतना है, ठीक है, ये चैप्टर अगर इतना लंबा है ओरिजिनली, तो आपको सिर्फ इतना पूछा जाता है, इतना। अभी बताओ चैप्टर कितना लंबा है, मतलब इस चैप्टर में कितने सारी चीज़ें आप लोगों को सीखना होगा। अगर आप लोग इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट हैं तो फिर डेफिनेटली आप लोगों को पता चल जाएगा थर्ड सेमेस्टर में। जो लोग नहीं है तो वो लोग पार्टी करो, ठीक है, नया साल है, पिकनिक मनाओ, खुशियाँ मनाओ, लेकिन एग्ज़ाम के बाद, ठीक है, पहले एग्ज़ाम दे दो। चलो, तो अभी हम लोग बात करेंगे यूनिट पोल स्ट्रेंथ के बारे में। Unit pole strength, unit pole strength. अब पोल स्ट्रेंथ का यूनिट क्या होता है? देखो, पोल स्ट्रेंथ को हम लोग दो तरह से लिख सकते हैं, दो तरह से लिख सकते हैं। फोर्स पर यूनिट फील्ड, ठीक है, फोर्स पर यूनिट फील्ड ये होता है पोल स्ट्रेंथ। तो अगर मैं सिंपली बताऊं आपको pole strength, what is the pole strength, pole strength तो ये होता है force per unit field, unit field. अब ये फील्ड क्या है? यूनिट मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, इसको हम लोग इस तरह से लिखते हैं, पोल स्ट्रेंथ जो फोर्स पर यूनिट फील्ड। तो यूनिट फील्ड को जो है, ओके, उसको हम लोग दो यूनिट में लिख सकते हैं। एक तो आपका फ्लक्स डेंसिटी के सहारे उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं, या फिर हम लोग उसको फील्ड इंटेंसिटी के साथ एक्सप्रेस कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके हिसाब से डिपेंड करता है पोल स्ट्रेंथ का क्या यूनिट रहने वाला है। अगर हम लोग बताएं, if we describe the pole strength as the force per unit field of flux density B, ठीक है। यूनिट फील्ड को हम लोगों ने, ये जो यूनिट फील्ड है उसको हम लोगों ने फ्लक्स डेंसिटी से रिप्रेजेंट करा है, ठीक है। यूनिट फील्ड का फ्लक्स डेंसिटी क्या है? B, ठीक है। ये जो यूनिट फील्ड लिए हैं हम लोगों ने उसका फ्लक्स डेंसिटी क्या है? B। अब ये फ्लक्स डेंसिटी आप लोगों को अभी पता नहीं है, लेकिन इसी चैप्टर में हम लोग इसको पढ़ने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है फ्लक्स डेंसिटी, ओके। तो unit field of flux density B, its SI unit become क्या होगा, एम्पियर मीटर, एम्पियर मीटर, ठीक है, एम्पियर मीटर, जिसको हम लोग AM से लिखते हैं, ठीक है। सॉरी, ये जो M है ये आपका स्मॉल m होगा, क्योंकि मीटर का जो m है यूनिट पे हम लोग स्मॉल लिखते हैं, एम्पियर को कैपिटल A से, तो एम्पियर मीटर, ठीक है। And if we describe the pole strength as the force per unit field of field intensity H, ठीक है, field intensity H, its SI unit become, its SI unit become क्या होगा, वेबर, वेबर, ठीक है। अगर हम लोग यूनिट फील्ड का, ये जो यूनिट फील्ड है उसका फील्ड इंटेंसिटी H के माध्यम से हम लोग उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उसको लिख रहे हैं, तो फिर उसका जो यूनिट हो जाएगा वेबर। मतलब पोल स्ट्रेंथ जब आप लोग वेबर में उसको लिखेंगे तो उसका मतलब क्या है, आप लोगों ने फोर्स पर फील्ड इंटेंसिटी को लिखे हैं, फील्ड इंटेंसिटी को लिखे हैं, ठीक है। एंड वहीं पे अगर आप लोग एम्पियर मीटर की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे आप लोगों ने क्या लिखे हैं, force per flux density, force per flux density, ठीक है। यूनिट फील्ड को आप लोगों ने फ्लक्स डेंसिटी के माध्यम से रिप्रेजेंट किए हैं, ओके, ठीक है। तो एक तो आपका आ गया एम्पियर मीटर, दूसरा आ गया वेबर। तो एक एम्पियर मीटर हम लोग किसको कहेंगे, what is the 1 ampere meter, what is the 1 ampere meter, what is the 1 ampere meter? So 1 ampere meter is said to be the pole strength, the pole strength is said to be the pole strength. अच्छा चलो, pole strength if it repels an equal and similar, if it repels an identical pole, direct लिख देता हूँ identical pole, identical pole with a force of 10 to the power minus 7 Newton, 10 to the power 7 Newton when placed in vacuum is called Newton when placed in vacuum at a distance of 1 meter from it। ठीक है, 1 मीटर फ्रॉम it. अब इसका मतलब आप लोगों को समझ में आया? अभी नहीं आया तो मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। पहले तो देखो क्या कहा गया है, 1 ampere meter is said to be the pole strength if it repels an identical pole with a force of 10 to the power minus 7 Newton when placed in vacuum at a distance of 1 meter from it। तो एक पोल का जो पोल स्ट्रेंथ है उसको हम लोग 1 एम्पियर मीटर कह सकते हैं जब उसको हम लोग वैक्यूम में रखेंगे एंड उसके 1 मीटर दूर में एक आइडेंटिकल पोल रखेंगे। आइडेंटिकल पोल बोले तो एक दूसरा पोल, ठीक है, जो कि आपका सेम तरह का होगा, सेम पोल स्ट्रेंथ का होगा। मतलब यहाँ पे अगर हम लोगों ने साउथ पोल रखे हैं तो 1 मीटर दूर पे साउथ पोल ही रखेंगे, दोनों का जो स्ट्रेंथ है वो बराबर होगा, ठीक है। तो ये पोल दूसरे पोल को कितना फोर्स से रिपेल करेगा, कितना फोर्स से धक्का देगा, इतना फोर्स से। तो उस पोल का पोल स्ट्रेंथ को हम लोग कहते हैं 1 एम्पियर मीटर। मतलब समझ में आया? देखो चलो यहाँ पे मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। देखो यहाँ पे मैंने रखा है एक south pole, this is the south pole, ठीक है। अब साउथ पोल ये जो रखा हूँ मैंने, ये वैक्यूम पे रखा हूँ, वैक्यूम पे रखा हूँ इसको, ठीक है। इसको मैं वैक्यूम पे रखा हूँ, कोई भी आसपास कोई भी चीज़ नहीं। यहाँ से मैंने 1 मीटर दूर पे दूसरा साउथ पोल रखा, 1 मीटर दूर पे दूसरा साउथ पोल रखा, एंड ये होगा आइडेंटिकल। ये जो साउथ पोल लिए हैं इसी का डुप्लीकेट होगा ये, ठीक है। आइडेंटिकल का मतलब है बिल्कुल सेम, सारे चीज़ें सेम, मतलब डुप्लीकेट, ठीक है। इसका डुप्लीकेट को मैंने कहाँ पे रखा है, 1 मीटर दूर पे रखा है। तो ये जो पोल है ये अगर इसको 10 to the power minus 7 newton force के साथ धक्का दे रहा है, धक्का देगा, तो इसके पोल स्ट्रेंथ को हम लोग कहते हैं 1 एम्पियर मीटर, ठीक है। In that case we can say the pole strength of this pole is 1 ampere meter. समझ में आया? बहुत ही सिंपल सी बात है, ठीक है। चलो अब मैं 1 वेबर को भी डिफाइन कर देता हूँ। What is the 1 weber? 1 weber is that pole strength, is that 1 weber is that pole strength Pole strength placed in air, placed in air. तो अब की बार हम लोग कहाँ पे रखेंगे? एयर पे रखेंगे, हवा पे रखेंगे। पहली बार जब हम लोगों ने 1 एम्पियर मीटर किए थे उसको डिफाइन, तो वो था आपका वैक्यूम में। अब के बार हम लोग रखेंगे एयर पे, ठीक है। 1 weber is that pole strength placed in air repels, placed in air 1 meter apart, apart, apart मतलब दूर, ठीक है, 1 meter apart from it repels, from it repels the identical pole, the identical pole with a force of 63325 Newton, और हम लोग कह सकते हैं 10⁷ बाई 4 पाई का स्क्वायर न्यूटन, ठीक है, ओके। तो 1 वेबर क्या है दोस्तों? अब की बार यही सेम कंसेप्ट, यही सेम कंसेप्ट, ठीक है, यही सेम कंसेप्ट। चलो, तो ये मैंने जो मीडियम लिए हैं, अब के बार मैंने लिए हैं एयर। तो एक मैंने क्या रखा, एक पोल रखा, एंड दूसरा ये आइडेंटिकल पोल, इसी का आइडेंटिकल पोल, दोनों को मैंने कितनी दूरी पे रखा, 1 मीटर पे। अगर ये वाला पोल या फिर ये वाला पोल दूसरा पोल को 63325 न्यूटन फोर्स के साथ धक्का देगा, इतना फोर्स से धक्का देगा, तो इसके या फिर इसके पोल स्ट्रेंथ को हम लोग कहते हैं 1 वेबर। समझ में आया बात? बहुत ही सिंपल है, डेफिनेशन याद रख लो, कंसेप्ट को समझ लो, बस हो गया काम, ठीक है। चलो, तो now we are gonna talk about the magnetic field, ठीक है। आज हम लोग magnetic field and magnetic lines of force के बारे में बात करेंगे इस क्लास में, ठीक है। मतलब हम लोग इसके नेक्स्ट में क्या डिस्कस करने वाले हैं, magnetic field and magnetic lines of force. Then उसके बाद हम लोग क्लास को एंड कर देंगे। नेक्स्ट क्लास में हम लोग बाकी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे एक एक करके, ठीक है। तो क्लासेस I hope आप मैं जल्दी जल्दी आप लोगों को दे सकूँगा, ठीक है, क्योंकि 17 तारीख के बाद तो मैं क्लास नहीं दे सकता, रेगुलर नहीं दे सकता, क्योंकि 17 तारीख के बाद मेरा खुद का एग्ज़ाम चलेगा, तो फिर मैं रेगुलर क्लासेस नहीं दे सकता क्योंकि एग्ज़ाम का प्रेशर रहेगा मेरे पे। एंड 17 तारीख से पहले कोशिश करूँगा कि आप लोगों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज़ बनाऊँ, ठीक है। क्वेश्चन मैं आप लोगों को बता दूंगा एंड आपको पढ़ना है वहाँ से, मतलब इम्पोर्टेंट कुछ क्वेश्चन जो है मैं आप लोगों को बता दूंगा। फिजिक्स से जितना भी मैंने कराया है फिजिक्स में, देखो फिजिक्स में 2 यूनिट ख़त्म हो गया है, एंड तीसरे यूनिट पे हम लोग हैं अभी अटके हुए हैं। तीसरा यूनिट में और भी 4 या फिर 5 क्लासेस आ सकता है, then उसके बाद तीसरा यूनिट ख़त्म होगा फिजिक्स का, ठीक है। एंड FEEE में हम लोग अभी दूसरे यूनिट पे अटके हुए हैं, तो दूसरा यूनिट एग्ज़ाम से पहले तो ख़त्म ही हो जाएगा, ठीक है, 10-12 तारीख के अंदर ख़त्म हो जाएगा। 10 तारीख तो टारगेट था मेरा, देखते हैं होता है कि नहीं। एंड तीसरा यूनिट स्टार्ट करेंगे। तीसरा यूनिट पे हम लोग इजी वाला चैप्टर लेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं करना है कि हमें बहुत टफ चैप्टर ले लिए हैं, ख़त्म नहीं कर पा रहे हैं। तो कोशिश हमारा ये रहेगा कि हम लोग इस चैप्टर के बाद कुछ इजी वाला चैप्टर ले जो कि जल्दी जल्दी हम लोग ख़त्म कर सकते हैं, 4 से 5 क्लासेस में ख़त्म कर सकते हैं। ओके, तो हमारा 3 यूनिट कंप्लीट हो जाएगा इस सब्जेक्ट से। ओके, अगर टफ वाला चैप्टर लेते हैं जैसे कि एसी सर्किट, वो बहुत ही लंबा चैप्टर है, इससे भी लंबा चैप्टर, उसमें बहुत सारे कंसेप्ट हैं। ओके, तो मुझे नहीं लगता कि हम लोग अगर एसी सर्किट शुरू करेंगे तो उसको ख़त्म कर पाएंगे एग्ज़ाम से पहले, तो उसको हम लोग नेक्स्ट में करेंगे, पहले एक ख़त्म कर देते हैं, ठीक है। चलो अभी मैग्नेटिक फील्ड के बारे में बात करेंगे। Magnetic field, magnetic field, what is the magnetic field? तो देखो दोस्तों, एक मैग्नेट है, ठीक है, एक मैग्नेट है जिसका प्रभाव उसके आसपास एक एरिया तक रहता है, मतलब एक जगह तक रहता है, उसके बाहर वो उतना इफेक्ट नहीं कर पाता। जैसे कि देखो, मैंने एक चुंबक यहाँ पे रखा, सपोज this is a चुंबक, पीस ऑफ मैग्नेट, एक चुंबक का टुकड़ा है। तो यहाँ पे एक मैं अगर कील रखूँगा, ठीक है, लोहे का कील है ये, तो इसको रखूँगा तो ये इसको खींच नहीं पा रहा है। तो मैंने क्या किया, अपने हाथ से इसको थोड़ा सा इसको पुश कर दिया, मतलब इधर चला आया, यहाँ चला आया, ठीक है, फिर भी ये इसको खींच नहीं पा रहा है। ओके, then मैंने फिर से अपने उंगली से इसको थोड़ा सा आगे कर दिया, ऐसे इधर कर दिया, तो यहाँ तक जब पहुँच गया तो ये कील जो है चुंबक के द्वारा आकर्षित हो गया एंड यहाँ पे वो चुंबक के साथ जाके वो मिल गया, मिल गया मतलब वो चुंबक के साथ जाके जुड़ गया। देखो यहाँ तक जो था, यहाँ तक चुंबक ठीक तरह से इसको खींच नहीं पा रहा था, लेकिन इसको पार करते, इस लाइन को पार करते ही चुंबक ने इस कील को अपनी तरफ इसको आकर्षित कर लिया, तो ये हो गया इसका बॉर्डर, ठीक है। इसके बाहर वो इफेक्ट नहीं कर सकता, ठीक है, इसके अंदर अगर आता है तो वो खींच लेगा। तो ऐसे ही इस मैग्नेट के चारों ओर एक ऐसा स्पेस रहता है, चारों ओर बोले तो मैं 3 डायमेंशनल स्पेस की बात कर रहा हूँ, not 2 dimensional. यहाँ पे आपको ये एक सर्कुलर जैसा दिख रहा होगा, not this is 2 dimensional, 2 dimension है, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ 3 डायमेंशनल, आपके चारों ओर। जैसे कि मेरा ये सर है, मेरा सर एक मैग्नेट का पोल है, मान लेते हैं मैं एक मैग्नेट हूँ एंड मेरा सर एक मैग्नेट का पोल है, तो ये पोल की चारों ओर, ठीक है, ऐसे चारों ओर इसका प्रभाव रहेगा, मैग्नेटिक पोल का प्रभाव रहेगा। इस एरिया को हम लोग उस मैग्नेट का मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं। इस एरिया को हम लोग, इस जगह को हम लोग उस मैग्नेट का मैग्नेटिक फील्ड कहते हैं। ठीक है, समझ में आया? हर शेर का इलाका होता है, हर कुत्ते का भी इलाका होता है। तो उस इलाका को हम लोग क्या कहेंगे? उस इलाका को उस कुत्ते का फील्ड कहेंगे, उस शेर का फील्ड कहेंगे। ठीक है, वैसे ही एक मैग्नेट का भी एक स्पेस रहता है जिसके अंदर वो प्रभावशाली है। ठीक है, उसी जगह को हम लोग कहते हैं उस मैग्नेट का magnetic field. The space और फील्ड, the space, space कहेंगे तो बेटर रहेगा, स्पेस और field in which a magnet has its effect, okay, or any magnet or any magnet experiences a force is called magnetic field, is called a magnetic field, magnetic field। ठीक है दोस्तों, देखो अब यहाँ पे मैंने दो तरह से बात को कही है कि एक स्पेस है, the space और the field, वो स्पेस या फिर वो फील्ड जिसमें एक मैग्नेट का इफेक्ट रहता है, ठीक है, या फिर जैसे स्पेस में दूसरा मैग्नेट अगर आ जाए तो वो एक फोर्स को महसूस कर सकता है, हाँ मुझ में एक फोर्स लग रहा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हो सकता है, एक खिंचाव वाला फोर्स भी हो सकता है, एक धक्का वाला फोर्स भी हो सकता है, लेकिन वो एक फोर्स तो महसूस करेगा ना। ठीक है, उसी फील्ड को, उसी स्पेस को हम लोग कहते हैं एक मैग्नेट का magnetic field. And magnetic field को हम लोग generally magnetic lines of force के सहारे रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड को हम लोग मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स के सहारे रिप्रेजेंट करते हैं। अब ये मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स क्या है इसको समझते हैं। ठीक है, आज का लास्ट कंसेप्ट है, इसकी प्रॉपर्टी देखेंगे बस। ओके, तो देखो ये हमारा मैग्नेट है, ठीक है, ये हमारा मैग्नेट है, this is the north pole, this is the south pole. तो magnetic lines of force are the imaginary lines, are the imaginary lines जो सिर्फ हमारी सोच में है। हम लोग ऐसा सोचते हैं कि नॉर्थ पोल से जाके वो साउथ पोल में जाके मिलेगा, ऐसे ऐसे बहुत सारे लाइंस ऑफ फोर्स है, ऐसे ऐसे जाके मिलेगा, नॉर्थ पोल से साउथ पोल तक मिल रहा है। ठीक है, एंड मैग्नेट के अंदर ये जो नॉर्थ से साउथ गया, फिर मैग्नेट के अंदर से वो साउथ से नॉर्थ आएगा। ठीक है, ऐसे ये भी जाएगा, ऐसे ये भी आएगा, मतलब ऐसे ऐसे करके वो क्लोज लूप बनाएगा। ठीक है, इधर से जो गया इधर भी वो घूम के इधर आएगा, घूम के इधर आएगा, ऐसे ऐसे क्लोज लूप बनाएगा सारे मैग्नेटिक फोर्स। एंड ये सभी इमेजिनरी लाइंस के थ्रू हम लोग ऐसा मानते हैं, ऐसा सोचते हैं कि इस मैग्नेट का जो स्ट्रेंथ है, इसका जो फील्ड है, वो उसका स्ट्रेंथ इसी लाइन बराबर क्रियाशील है, ठीक है, मतलब काम कर रहा है, इसी लाइन बराबर एक्ट कर रहा है फोर्स। ओके, तो this imaginary lines are called क्या, magnetic lines of force. Magnetic lines of force imaginary lines of force है, imaginary lines, magnetic lines of force are the imaginary lines, okay, along which the strength of magnet in a magnetic field act. Okay, चलो मैं बताता हूँ कुछ इस तरह से। देखो ये जो लाइंस ऑफ फोर्स है, the magnetic, इसका डेफिनेशन लिखा देता हूँ, ठीक है। Magnetic lines of force are the imaginary lines along which the force or the sorry the magnetic force, the magnetic force in a magnetic field, is assumed. Assumed का मतलब हम लोग मानते हैं, सोचते हैं ऐसा, is assumed to be acted, ठीक है। जो फोर्स है मैग्नेटिक फोर्स, हम लोग ऐसा मानते हैं कि इस लाइन बराबर ये फोर्स काम कर रहा है, ठीक है। तो this are the lines, this are the imaginary lines and जिसको हम लोग कहते हैं magnetic lines of force. Okay, चलो तो ये तो था आपका मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स। अभी हम लोग प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। प्रॉपर्टीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक दो सवाल प्रॉपर्टी से भी पूछा जाता है। ओके, चलो तो आप लोग हेडिंग डालिए, क्या डालेगा heading, properties of magnetic lines of force, properties of magnetic lines of force. Class थोड़ा लंबा जा रहा है दोस्तों, लेकिन नो प्रॉब्लम। मैंने जैसा कहा कि आप लोग कितना फोकस के साथ देखेंगे उसके ऊपर सीखेंगे, ठीक है। तो दिन भर आप लोग मोबाइल पे बहुत ज़्यादा टाइम तो वेस्ट कर देते हैं, थोड़ा सा टाइम पढ़ाई पे भी वेस्ट कीजिए, मतलब क्लासेस थोड़ा सा देख लीजिए फोकस के साथ। जैसे आप लोग गेम खेलते होंगे, गेम पे 3-4 घंटा तो ऐसे देते होंगे ना, ठीक है, या फिर शॉर्ट वीडियोस देखते होंगे या फिर कुछ भी गाना वाना सुनते होंगे, मूवी देखते होंगे, तो उसमें तो आप लोग बड़े मज़े से देखते हैं, बड़े फोकस के साथ टाइम देते हैं। तो पढ़ाई के वक्त ऐसा कटौती क्यों? पढ़ाई के वक्त भी फोकस के साथ दीजिए करें, जो भी काम कीजिए फोकस के साथ कीजिए, मूवी देखिए फोकस के साथ देखिए, नो प्रॉब्लम, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। गाना सुन रहे हैं ना, फोकस के साथ सुनिए, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन पढ़ाई के वक्त फोकस के साथ पढ़ाई कीजिए तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है, ओके। चलो, आपको भी नहीं प्रॉब्लम होगा एंड रिजल्ट को भी अच्छा आने से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, okay. Properties of magnetic lines of force, ठीक है, properties of magnetic lines of force. पहला प्रॉपर्टी क्या कहता है? Each magnetic lines of force from a close loop, each magnetic lines of force form a closed loop. तो क्लोज लूप कैसे बनाते हैं, मैंने आप लोगों को ड्रॉ करके दिखाया अभी ये भी कि नॉर्थ से साउथ पे जा रहा है एंड मैग्नेट के अंदर से फिर से वो साउथ पे नॉर्थ के आके मिल रहा है, मतलब वो नॉर्थ से साउथ होके फिर से नॉर्थ में आ रहा है, क्लोज हो रहा है, क्लोज लूप बना रहा है। ऐसे यहाँ से गया, यहाँ तक गया, फिर वो ऐसे आके फिर मिल गया, तो वो या क्या बना ये क्लोज या फिर ओपन, ये आपका क्लोज लूप बना। तो आप लोगों को याद रखना है जो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स है वो क्लोज लूप बनाते हैं ऑलवेज, ठीक है, ऑलवेज मैग्नेटिक, अच्छा लाइन ऑफ फोर्स, अच्छा मैं ये एल को लिख ही देता हूँ, lines of force emerge from N pole, N pole बोले तो north pole, and merge at south pole, ठीक है, साउथ पोल। तो जनरली जो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स है वो नॉर्थ पोल से होते हुए साउथ पोल में जाता है, आउटसाइड the magnet, ठीक है, ओके। अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ एक तीसरा property, the direction of field line, the direction The direction of lines is the direction of lines inside the magnet, inside the magnet is from S pole to north pole, N pole, ठीक है। अभी देखो आप लोगों को ये वाला चीज़ें कंफ्यूज हो जाएंगे आप लोग इसमें दो प्रॉपर्टीज में। आप पहले तो आप लोगों ने ये देखना है कि magnetic lines of force emerge from north pole and merge at south pole, मतलब नॉर्थ पोल से शुरू हो रहा है, साउथ पोल में जाके मिल रहा है, ये तो आप लोगों ने देख लिया। ओके, नॉर्थ पोल से साउथ पोल में जा रहा है। लेकिन यहाँ पे तीसरे में कहा गया है the direction of lines inside the magnet, magnet के अंदर लाइन का जो डायरेक्शन है वो साउथ पोल से नॉर्थ पोल है, तो नॉर्थ पोल से साउथ पोल, साउथ पोल से नॉर्थ पोल, मतलब इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जा रहा है। लेकिन अब लोगों को मैं ये बता देता हूँ, देखो ये साउथ पोल, ये साउथ पोल, नॉर्थ पोल, तो मैग्नेट के बाहर नॉर्थ पोल से साउथ पोल में जाके मिल रहा है। लेकिन तीसरी प्रॉपर्टी में कहा गया है नॉर्थ पोल जो इनसाइड the magnet वो साउथ पोल से नॉर्थ पोल में आके मिल रहा है। तो बाहर एंड अंदर, ये वाला चीज़ याद रखिएगा। बाहर में क्या हो रहा है, नॉर्थ पोल से साउथ पोल जा रहा है, ठीक है, एंड वहीं पे मैग्नेट के अंदर साउथ पोल से नॉर्थ पोल आ रहा है, मतलब डायरेक्शन बदल रहा है, अंदर बाहर अलग अलग है, ठीक है। ओके, ये आपको याद रखना है, वरना कंफ्यूज हो जाएंगे। वरना आप लोग अगर दूसरे प्रॉपर्टी की जगह पे तीसरा प्रॉपर्टी लिख दिया तो फिर ख़त्म हो जाएगा, तो फिर ख़त्म, ठीक है। वो वाला मीम तो याद होगा ना आप लोगों को, ख़त्म, समझ रहे हैं ना आप। अच्छा चलो, तो चौथा देखो, चौथा कहा गया है no two magnetic lines of force intersect each other, no two magnetic line of force intersect each other, each other, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या है, मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स, ये आप फुल फॉर्म ही लिखिए। Okay, no two magnetic lines of force intersect each other, कोई भी लाइन ऑफ फोर्स एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करता, मतलब क्रॉस नहीं करता। ऐसा नहीं हो सकता कि ये north pole and south pole है, नॉर्थ पोल साउथ पोल, ये ऐसे गया एंड दूसरा ऐसे गया, ठीक है, तीसरा ऐसे गया, ये क्रॉस नहीं करेगा, इंटरसेक्ट नहीं करेगा, ये बिल्कुल अपने आप में रहेगा, ऐसे गया ऐसे, ऐसे गया ऐसे, ऐसे गया ऐसे, ठीक है, एक दूसरे को ये इंटरसेक्ट नहीं करता है, ठीक है। चलो इतना समझ में आ गया है। अभी के अभी चौथा लिख लिया हम लोगों ने, तो पांचवा भी लिख लेते हैं अब, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये पांचों के पांचों। तो देखो, where the magnetic lines of force are close together, where the magnetic line of force are close together, close together, ठीक है, where the magnetic lines of force are close together, the magnetic field is strong, the magnetic field is strong, the magnetic field is strong, ठीक है। अगर मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स एक दूसरे के साथ बहुत ही करीब करीब है तो मतलब क्या है कि वहाँ पे मैग्नेटिक जो फील्ड है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। वहाँ पे मैग्नेटिक जो फोर्स एक्ट हो रहा है वहाँ पे बहुत ज़्यादा फोर्स एक्ट हो रहा है, फील्ड भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, ओके। एंड क्या है, वाइस वर्सा होगा, मतलब जहाँ पे हल्का पतला होगा वहाँ पे फील्ड जो है वो स्ट्रॉन्ग नहीं होगा, वो वीक होगा, ठीक है। चलो उस बात को लिखते हैं। And where they are well spread out the magnetic field is weak, ठीक है। जहाँ पे वो दोनों लाइंस बहुत दूर दूर रहेगा उसका मतलब वहाँ पे मैग्नेटिक जो फील्ड है वो आपका दुबला है, मतलब उसमें उतना स्ट्रेंथ नहीं है, वो वीक है, कमज़ोर है, ठीक है दोस्तों। चलो तो आप लोगों को कमज़ोर नहीं बनना है, आप लोगों को स्ट्रांग बनना है, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग पढ़ाई में भी एंड ताकत में भी, चारों ओर से स्ट्रांग बनना है, ठीक है। पर्सनैलिटी को कुछ इस तरह से डेवलप कीजिए ताकि किसी भी जगह पे अगर आप लोग जाएंगे अपना जलवा दिखा सकें, हाँ मैं ये हूँ, ठीक है। आपको बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, तब आप खुद ब खुद लोग जो है पहचान जाएंगे, ओके, खुद ब खुद जो है लोग पहचान जाएंगे कि हाँ एक ऐसा पर्सनैलिटी आया है हम लोगों के बीच जो कि हम लोगों से ऊपर है, ठीक है। तो आप लोगों को तब क्या मिलेगा, अच्छा से अच्छा रिस्पेक्ट मिलेगा, तब वो दिन अलग होगा, ठीक है। फिलहाल अभी तो मेहनत करने का टाइम है, अभी पहले मेहनत करो, खुद को तैयार करो, then आगे छोड़ दो, ठीक है, मेहनत के ऊपर छोड़ दो। मेहनत अगर अच्छा करोगे तो आगे रिजल्ट भी अच्छा आएगा, आगे फ्यूचर भी आपका अच्छा बनेगा। मेहनत नहीं करोगे, अभी से अभी बंक करने लगोगे, क्लासेस को ठीक तरह से नहीं देखोगे, कंसेप्ट को ठीक तरह से नहीं समझोगे, फिर क्या होगा, इस फील्ड में कम से कम इस फील्ड में आप लोग अच्छा नहीं बन पाएंगे। एक इंजीनियर, अगर अच्छा इंजीनियर आपको बनना है तो आपको सारे कंसेप्ट में क्या करना है, अपना दिमाग को घुसाना है वो आप उधर, ठीक है, सारे कंसेप्ट को समझना है, अपने आप को घुस जाना है उधर, सारे कंसेप्ट को अच्छी तरह से पी लेना है बस। फिर देखिएगा कैसे नहीं अच्छा बन पाएंगे, ज़रूर बन पाएंगे अच्छा, ओके। तो चलो, तो क्लास को आज मैं यही पेन करता हूँ। नेक्स्ट क्लास में हम लोग स्टार्ट करेंगे मैग्नेटिक फ्लक्स है, what is the magnetic flux, flux density, then magnetic intensity है, उसके बाद मैग्नेटिक पोटेंशियल, परमेबिलिटी। तो ये सारे टॉपिक अभी भी रह गया है, बहुत सारे टॉपिक अभी भी सीखना है हमें, ठीक है ना। बिल्कुल आप लोग क्लासेस को देखिए, अच्छी तरह से देखिए, अच्छी तरह से समझिए एंड खुद से भी थोड़ा सा पढ़ाई कीजिए, क्योंकि मैंने बता दिए हैं आप लोगों को कि मेरा भी एग्ज़ाम है तो मेरा भी दिक्कत हो रहा है। ओके, ऐसे रोज़ रोज़ क्लास बनाने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है मेरे को, क्योंकि खुद का तो पढ़ाई है ना, खुद को तो पढ़ना होगा। ओके, तभी जाके मैं भी पास हो पाऊँगा। अभी देखो अगर पढ़ाते पढ़ाते मैं खुद ही फेल हो गया तो फिर नाम बदनाम हो गया ना, मेरा नाम ख़राब हो जाएगा। मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ, मैं भी अच्छा रिजल्ट करूँ, आप लोग भी अच्छा रिजल्ट करें, यही दुआ है मेरा। ओके, चलो यही कोशिश रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना एंड अपना पढ़ाई बराबर करते रहना। Okay, thank you very much.